हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab padhega india में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए High court assistant का प्रीवियस ईयर का पेपर। देखिए, अभी रिसेंटली, अ, हमने न्यूज में यह चीज़ सुना है कि High court assistant की वैकेंसी आने वाली है, तो इसलिए मैं प्रीवियस ईयर का पेपर लेकर आया हूं ताकि आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के कुछ आइडिया मिल जाए, ताकि आप अपनी तैयारी को अच्छे ढंग से कर पाएँ। इससे पहले एक और मैं इसी पेपर को डिस्कस किया हूँ, हाई कोर्ट के असिस्टेंट के पेपर को, लेकिन उसका जो एक्सप्लेनेशन था वो इंग्लिश में था, तो काफ़ी लोगों का डिमांड था कि इस वीडियो का एक्सप्लेनेशन मुझे हिंदी में चाहिए, तो इसलिए मैं ये वीडियो को दोबारा बना रहा हूँ। देखिए, ये मैंने पेपर के कटिंग को भी अटैच कर रखा है, जो भी रिसेंटली न्यूज़पेपर में आया था कि हाईकोर्ट व परिवहन में 560 पदों पर भर्ती होगी। तो, अ, जल्द ही ये असिस्टेंट की वैकेंसी आ जाएगी। ऑलमोस्ट आपको जुलाई के सेकंड या थर्ड वीक में आपको ये वैकेंसी देखने के लिए मिल जाएगी। देखिए, एक चीज़ मैं इस को वैकेंसी के बारे में बता दूं कि इसका जो एग्जाम पैटर्न है वो मेनली आपको इसमें 30 क्वेश्चंस जीएस के मिलेंगे आपको, ठीक है। प्री एग्जाम की मैं बात कर रहा हूँ, प्रीलिम्स की, तो 30 क्वेश्चन जीएस के मिलेंगे आपको, जीके जीएस के मिलेंगे। 30 क्वेश्चन जो होगा वो इंग्लिश का मिलेगा और 20 क्वेश्चन इसमें मैथ्स के मिलेंगे आपको और 20 क्वेश्चन जो होगा वो हिंदी के मिलेंगे आपको, ठीक है। ये प्रीलिम्स एग्जाम्स का स्ट्रक्चर है। तो आज इस वीडियो में मैं 30 क्वेश्चन जो जीके जीएस का इंपॉर्टेंट जो 30 क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर जो हाईकोर्ट के 2016 में जो असिस्टेंट का पेपर हुआ था उसमें जो पूछा गया है वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। एक चीज और मैं आप लोगों को बता दूं कि जो पेपर होता है वो बाइलैंग्वेज नहीं होता है, मतलब सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में होता है। तो यहाँ भी इस वीडियो में भी जो क्वेश्चंस होंगे वो आपको इंग्लिश में लिखे होंगे, लेकिन उसका जो एक्सप्लेनेशन होगा वो मैं हिंदी में करूंगा। अगर आपको इंग्लिश का एक्सप्लेनेशन चाहिए तो इसके साथ एक और वीडियोज आप जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करके, उसमें आपको इसका वीडियो मिल जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर अभी तक आप मेरे चैनल से नए जुड़े हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है where did where did Aurangzeb died. तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, Ahmednagar. Aurangzeb जो था वो अहमदनगर में मरा था और कब मरा था? 1707 ईस्वी में वो औरंगजेब मरा था। और इसको मारा कौन था? इसको मारा था ब्रेव मराठा रूलर शिवाजी महाराज के द्वारा औरंगजेब को मारा गया था। औरंगजेब से और कुछ चीजें याद रखना होगा आपको। औरंगजेब को क्या बोला जाता था? औरंगजेब को जिंदा पीर बोला जाता था। क्या बोला जाता था? जिंदा पीर। साथ ही साथ औरंगजेब से और कुछ चीजें याद रखिएगा। औरंगजेब के टाइम में ही सबसे ज्यादा मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे, ठीक है। औरंगजेब से एक और चीज बहुत ज्यादा बार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछा जाता है कि औरंगजेब ने किस सिख गुरु की हत्या करवा दी थी? तो औरंगजेब ने सिखों के नौवें गुरु तेज बहादुर की हत्या करवाई थी। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन है the deepest ocean of the world is, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा प्रशांत महासागर, यानी option number D Pacific Ocean. Pacific Ocean से याद रखिएगा ये गहरा भी है और सबसे ज्यादा लंबा भी है, मतलब कि लार्जेस्ट भी है और डीपेस्ट भी है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, which are the following article of Indian constitution abolish the practice of untouchability. मतलब कि कौन सा इंडियन संविधान का वो कौन सा आर्टिकल है जिसके तहत छुआछूत खत्म कर दिया गया था, मतलब अस्पृश्यता का अंत कर दिया गया था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी आर्टिकल 17। 17 के तहत क्या है, छुआछूत को खत्म कर दिया गया था। क्लियर है? अगर हम बात करते हैं आर्टिकल 14 की, तो आर्टिकल 14 में कहा गया है कि राज्य सभी के लिए एक समान कानून बनाएगा तथा उन पर एक समान लागू करेगा। अगर हम बात करते हैं अनुच्छेद 18 की, तो अनुच्छेद 18 में कहा गया है कि सेना और विद्या संबंधित सम्मान के सिवा अन्य कोई भी उपाधि राज्य द्वारा प्रदान नहीं की जाएगी। अगर हम बात करते हैं आर्टिकल 19 की, अनुच्छेद 19 की, तो अनुच्छेद 19 में कहा गया है कि इसमें छह तरह की स्वतंत्रता दिए गए हैं, जैसे कि बोलने की स्वतंत्रता, सभा करने की स्वतंत्रता या कोई भी व्यापार करने की स्वतंत्रता, ठीक है, ये सारी स्वतंत्रता दी गई है इसमें। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, RBI does not transact the business of which of the following state government. तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी जम्मू एंड कश्मीर। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, तो अगला क्वेश्चन है which of the following article of Indian constitution abolish the practice of untouchability. तो इसको अभी हम लोग जस्ट डिस्कस कर लिए, ये क्वेश्चन दो बार रिपीट हो गया है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आर्टिकल नंबर 17। अगला क्वेश्चन है the preamble of Indian constitution was for the first time amendment by the. देखिए ये कह रहा है कि भारत की जो संविधान की प्रस्तावना है उसमें पहला बार कब संशोधन किया गया था। तो ये याद रखिएगा कि अभी तक जो प्रस्तावना है उसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही बार संशोधन ही किया गया है, और वो संशोधन हुआ था बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा। क्लियर है? देखिए ये जो बयालीसवां संविधान संशोधन है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं, ठीक है, लघु संविधान भी कहते हैं, क्योंकि इसमें बहुत तरह के बदलाव हुए थे। अगर हम बात प्रियम्बल की कर लेते हैं, मतलब प्रस्तावना की बात कर लेते हैं, तो बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा तीन शब्द जोड़े गए थे, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और राष्ट्र की अखंडता। ये तीन शब्द जोड़े गए थे हमारे संविधान की प्रस्तावना में। संविधान की प्रस्तावना से एक और चीज याद रखिएगा कि संविधान की प्रस्तावना को ही संविधान की कुंजी कहा जाता है। क्लियर है? ये जो बयालीसवां संविधान संशोधन है इसे बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चंस आपको देखने के लिए मिल जाएगा। बयालीसवां संविधान संशोधन से और कुछ चीजें याद रखिएगा। इसी के तहत क्या हो गया था, मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था, ठीक है, मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था किसके, अनुच्छेद इक्यावन क के तहत और भाग चार क में रखा गया है मौलिक कर्तव्य को। क्लियर है? एक और चीज याद रखिएगा बयालीसवां संविधान संशोधन के कि लोकसभा और विधानसभाओं का जो अवधि है वो पांच वर्ष से बढ़ाकर छह वर्ष कर दिया गया था, और फिर इसको चौवालीसवां संविधान संशोधन, ठीक है, फोर्टी फोर्थ संविधान संशोधन 1978 में फिर से इसको पाँच साल कर दिया गया था, ठीक है। बयालीसवां संविधान संशोधन में कोरम व्यवस्था को समाप्त कर दिया गया था, ठीक है, और फिर उसको चौवालीसवां संविधान संशोधन में लागू कर दिया गया। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कह रहा है हमारा, Jahangir Khan is famous in which sports? Jahangir Khan कौन से स्पोर्ट्स के फेमस खिलाड़ी हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी स्क्वॉश के वो फेमस खिलाड़ी हैं। और वो हैं कहाँ के? वो पाकिस्तानी प्लेयर हैं, ठीक है। इनसे एक और चीज याद रखिएगा कि जहांगीर खान जो थे वो स्क्वॉश में वर्ल्ड ओपन छह बार जीत चुके हैं और ब्रिटिश ओपन उन्होंने दस बार जीत चुके हैं। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, UN flag was adopted by the General Assembly on. जो यूएन है मतलब संयुक्त राष्ट्र, उसका जो फ्लैग है, झंडा है, वो जनरल असेंबली के द्वारा कब अडॉप्ट कर दिया लिया गया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी चौबीस बीस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को वो अडॉप्ट कर लिया गया था। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, the system of judicial review originated in. जो जुडिशियल रिव्यू लिया गया था वो कहां से लिया गया हमारे संविधान में? तो इसका जो सही आंसर है वो है यूएसए, यानी ऑप्शन नंबर डी। देखिए जुडिशियल रिव्यू है क्या? न्यायिक पूर्वावलोकन। न्यायिक पूर्वावलोकन के साथ साथ ही यूएसए से और क्या क्या चीज लिया गया है ये भी याद रखिएगा। यूएसए से और लिया गया है मौलिक अधिकार, ठीक है, राष्ट्रपति एवं उन पर महाभियोग, उपराष्ट्रपति, वित्तीय आपातकाल, ये सारा चीज कहां से लिया गया है? यूएसए से लिया गया है। अगर हम और ऑप्शंस की बात करते हैं तो जर्मनी से क्या लिया गया है? जर्मनी से लिया गया है आपातकाल के परिवर्तन के दौरान राष्ट्रपति को मौलिक अधिकार संबंधी जो शक्तियां हैं वो जर्मनी से लिया गया है। अगर हम रसिया की बात करते हैं तो रसिया से क्या लिया गया है? रसिया से एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको याद रखना है, वो है मौलिक कर्तव्य, ठीक है, मौलिक कर्तव्य रसिया से लिया गया है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, where is Bandipur national park located? ठीक है, बांदीपुर नेशनल पार्क कहाँ लोकेट किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी कर्नाटका में है बांदीपुर नेशनल पार्क। कर्नाटका में बांदीपुर के साथ ही साथ और याद रखिएगा, बांदीपुर के साथ साथ आपको याद रखना होगा बनरघट्टा, ठीक है, नागरहोल। अगर हम बात और ऑप्शंस की कर लेते हैं तो राजस्थान से याद रखिएगा Keoladeo Devi, Ranthambore, desert national park, Darra, Ghana पक्षी वन विहार, ये सारा कुछ आपको याद रखना होगा राजस्थान से। अगर हम बात आंध्र प्रदेश की कर लेते हैं तो आंध्र प्रदेश से याद रखिएगा नागार्जुन, इंदिरा गांधी, काबला, नेलापत्तू, ये सारा आंध्र प्रदेश में है। ठीक है, अगर हम बात आसाम की कर लेते हैं तो आसाम से याद रखिएगा मानस, काजीरंगा, नामेरी, राजीव गांधी, औरंग नेशनल पार्क, ये सारा कुछ याद रखिएगा आसाम से। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कह रहा है हमारा the maximum permissible gap between two session of parliament is. तो ये तो सबको पता है कि कितने दिन से ज्यादा नहीं होना चाहिए, छह महीना से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है हमारा which of the following Indian state first adopted the three tier Panchayati Raj system. Bharat का वह कौन सा राज्य है जो सबसे पहले थ्री टायर पंचायती राज सिस्टम को अपनाया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी राजस्थान के द्वारा अपनाया गया था। ठीक है, अगर हम पंचायती राज की बात करते हैं तो सबसे पहले पंचायती राज राजस्थान के नागौर जिले में 2 अक्टूबर 1959 यानी उन्नीस सौ उनसठ को स्टार्ट किया गया था। और ये जो थ्री टायर पंचायती राज सिस्टम है, ये भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आता है कि ये जो थ्री टायर पंचायती राज सिस्टम है इसकी सिफारिश किसने की थी? तो याद रखिएगा बलवंत राय मेहता कमेटी ने। ठीक है, बलवंत राय मेहता समिति ने यह कहा था कि three, three tier Panchayati Raj system होना चाहिए। थ्री टायर मतलब कहने का मतलब क्या है? थ्री टायर, थ्री टायर कहने का मतलब है कि ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत, ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति और जिला स्तर पर जिला परिषद, ये तीन तरह का पंचायती राज सिस्टम है। क्लियर है? चलिए अब अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो अगला क्वेश्चन है in the third battle of Panipat the Marathas were defeated by. Panipat की तीसरी लड़ाई में मराठा किसके द्वारा हार मिली थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा अफगान, क्योंकि उनको हार किसके द्वारा मिली थी? अहमद शाह अब्दाली के द्वारा, जो कि क्या था, एक अफगान शासक था। क्लियर है? अगर हम तीनों पानीपत की पहली लड़-, तीनों लड़ाई के बारे में बात करते हैं तो देखिए पहली लड़ाई जो हुई थी वो 1526 में, दूसरी लड़ाई जो हुई थी वो 1556 में, और जो तीसरी लड़ाई हुई थी वो 1761 में हुई थी। पहली लड़ाई में याद रखिएगा कि बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था, दूसरी लड़ाई के बारे में याद रखिएगा कि अकबर ने हेमू को हराया था, और तीसरी लड़ाई के बारे में याद रखिएगा कि अहमद शाह अब्दाली ने मराठाओं को हराया था। अगला क्वेश्चन है which of the following non members of parliament has the right to address it. तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी attorney general of India. Attorney general यानी कि कहने का मतलब है महान्यायवादी। महान्यायवादी होता है कितने अनुच्छेद में? याद रखिएगा अनुच्छेद 76 में। ठीक है, ये जो महान्यायवादी होता है यही भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी भी होता है। लेकिन अनुच्छेद 88 के अनुसार, ठीक है, अनुच्छेद 88 के तहत महान्यायवादी ना तो संसद का सदस्य होता है और ना ही मंत्रिमंडल का सदस्य होता है, लेकिन वह किसी भी सदन में अथवा उनकी किसी भी समितियों में भाग ले सकता है। लेकिन यहाँ पे एक और चीज याद रखिएगा कि वो भाग तो ले सकता है लेकिन उसको वोट करने का अधिकार नहीं है, मतलब वो मत नहीं दे सकता है अपना। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है the Jawaharlal tunnel the largest in India is located in. तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी जम्मू एंड कश्मीर। इसको याद रखिएगा, ये जवाहरलाल टनल को बनिहाल टनल भी कहते हैं। ठीक है, बनिहाल टनल भी कहते हैं। इसकी लंबाई है 2.85 किलोमीटर और ये श्रीनगर को जम्मू से जोड़ती है। अगला क्वेश्चन है what inspired the painting of Ajanta. तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, compassionate Buddha. ठीक है, ये अजंता की गुफा है कहाँ? ये है महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, a passenger standing in a bus is thrown outward when the bus taken a sudden turn. मतलब जब एक पैसेंजर कोई होता है, जब बस टर्न लेती है तो वो आगे की तरफ झुक जाता है, वो किसके कारण होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B, inertia of motion, यानी जड़त्व के नियम के अनुसार। अगला क्वेश्चन है हमारा, the Simon commission was form to review. Simon commission जो था वो फॉर्म टू रिव्यू किसको रिव्यू करने के लिए बनाया गया था, किसकी जांच पड़ताल करने के लिए बनाई गई थी, किसके लिए बनाया गया था? तो ये था option number D, a constitution of India, मतलब भारत के संविधान के लिए साइमन कमीशन बनाया गया था। देखिए साइमन कमीशन का बात करते हैं तो ये बना कब था? ये बना था नवंबर 1927 में। लेकिन ये भारत कब आया था? ऐसे दो क्वेश्चन याद होता है, ठीक है। नवंबर 1927 में बना था, लेकिन वो तीन फरवरी, तीन फरवरी 1928 को भारत आया था। क्लियर है? कब भारत आया था? 3 फरवरी 1928 को भारत आया था। देखिए, और ये साइमन कमीशन जो था इसमें सिर्फ और सिर्फ ब्रिटिश मेंबर थे, 7 मेंबर की एक कमेटी थी, ठीक है। और ये जो 7 मेंबर की कमेटी थी इसमें जो सातों मेंबर थे वो कौन थे? वो सब के सब ब्रिटिश थे। और इसको हेड किसके द्वारा किया गया था? हेड किया गया है जॉन साइमन के द्वारा, और इसीलिए इसका नाम है साइमन कमेटी, ठीक है। और इसमें कोई भारतीय नहीं थे, इसीलिए इसमें इसका विरोध किया गया था भारतीयों के द्वारा। और इसी में लाला लाजपत राय को बहुत ज्यादा चोट लगी थी, लाठी का प्रहार उन्होंने झेला था। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं हम अगर, तो अगला क्वेश्चन है during emergency imposed under article 352 which are the following provision stand suspended. मतलब जब हमारे कंट्री में इमरजेंसी लग जाएगा, आर्टिकल 352 लग जाएगा, तो कौन किस चीज को समाप्त कर दिया जाएगा? तो ये याद रखिएगा फंडामेंटल राइट को समाप्त कर दिया जाएगा, ठीक है। लेकिन फंडामेंटल राइट में भी आर्टिकल अनुच्छेद 20 और 21 को नहीं समाप्त किया जाएगा, ठीक है, 20 21 को छोड़कर। अगर हम बात करते हैं अनुच्छेद 20 की, तो अनुच्छेद 20 में है कि किसी भी व्यक्ति को एक अपराध के लिए एक ही बार सजा मिल सकता है। अपराध करने के समय जो कानून होगा उसी के तहत सजा मिलेगा, और वो जो अपराधी है वो स्वयं के विरुद्ध न्यायालय में गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकेगा, ठीक है। ये हमारा कहता है अनुच्छेद 20। अगर हम बात कर लेते हैं अनुच्छेद 21 की, तो अनुच्छेद 21 में कहा गया है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण है इसमें। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन है which was the first talkie feature film of India. तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आलम आरा। और ये कब रिलीज हुई थी? ये 1931 में रिलीज किया गया था इसको, ठीक है। और इस बजट, इस फिल्म की कुल लागत थी 390 मिलियन, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। आशा करता हूं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा होगा। अगर ये वीडियो पसंद आ रहा है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि सारी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। और वीडियो में कमेंट करके बताइए ये वीडियो आपको कैसा लगा। साथ ही साथ अगर आपको High court assistant का और, अ, पूरा पेपर चाहिए तो आप मैसेज कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, क्लियर है। साथ ही साथ जैसे ही वैकेंसी आएगी इसकी टेस्ट सीरीज स्टार्ट कर दी जाएगी आप लोगों के लिए। ये क्वेश्चन हमारा कह रहा है which constitutional provisional enables the central government to provide reservation in jobs and educational institution for the weaker section of the society. मतलब हमारे संविधान का वह कौन सा सेक्शन है जो कि हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट को एक, अ, इनेबल करता है, मतलब उनको इस लायक बनाता है कि वो रिजर्वेशन देते हैं जॉब और एजुकेशनल में जो हमारे समाज के वीकर सेक्शन है उनके लिए। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी सेक्शन 46। देखिए सेक्शन 46 है क्या? सेक्शन 46 कहता है कि अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों और अन्य दुर्लभ वर्गों के लिए शिक्षा और अर्थ संबंधित हितों की अभिवृद्धि है, ठीक है। अगर हम और ऑप्शंस की बात कर लेते हैं तो सेक्शन 14 हमारा क्या कहता है? सेक्शन 14 कहता है कि राज्य सभी व्यक्तियों के लिए एक समान कानून बनाएगा तथा उसे एक समान लागू करेगा। अगर हम सेक्शन 16 की बात करते हैं तो सेक्शन 16 कहता है लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता होगी, ठीक है। अगर हम बात सेक्शन 19 की करते हैं तो इसमें छह तरह की स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है, जैसे कि बोलने का अधिकार, संघ बनाने का अधिकार, शांतिपूर्वक सभा करने का अधिकार, आप कोई भी व्यापार करने का अधिकार, देश के किसी भी क्षेत्र में आवागमन करने का अधिकार और देश के किसी भी क्षेत्र में निवास करने का अधिकार। इससे याद रखिएगा ये जो सेक्शन 19 है इसमें अभी छह तरह की स्वतंत्रता का प्रावधान है, लेकिन जो हमारा मूल संविधान था, मूल संविधान में इसमें सात तरह की स्वतंत्रता का अधिकार था। एक था संपत्ति का अधिकार जिसको कि अब हटा दिया गया है, तो अभी फिलहाल सिर्फ और सिर्फ छह तरह की स्वतंत्रता का अधिकार है। क्लियर है? चलिए हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है which of the following gases is present under pressure in soft drink. Soft drink जो भी होता है उसमें हमें कौन सा गैस यूज करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड गैस यूज करते हैं, CO2। अगला क्वेश्चन है typhoid fever is caused by. Typhoid fever generally contaminated water या पॉल्यूटेड वाटर के कारण होता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी बैक्टीरिया के कारण होता है, ठीक है। उस बैक्टीरिया का क्या नाम है? उस बैक्टीरिया का नाम है सेलमोनिला सेलमोनिला टाइफी, ठीक है, इसी बैक्टीरिया के कारण टाइफाइड होता है। अगला क्वेश्चन है, what is the playing time of full version of the Indian national anthem. तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी 52 सेकंड। मतलब हमारा जो नेशनल एंथम है, नेशनल एंथम है जन गण मन, इसको प्लेइंग टाइम कितना है इसका, 52 सेकंड है इसका प्लेइंग टाइम, ठीक है। ये किसके द्वारा कंपोज किया गया था? ये रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा कंपोज किया गया था। रविन्द्रनाथ टाइगर, टैगोर के बारे में एक चीज याद रखिएगा कि रविन्द्रनाथ टैगोर जो थे एक मात्र ऐसे इंसान हैं जिन्होंने दो देशों का राष्ट्रगान लिखा है। एक तो हो गया भारत और एक दूसरा हो गया बांग्लादेश, जिसका है अमार सोनार बांग्ला, ठीक है। नेशनल एंथम से एक और चीज याद रखिएगा कि हमारा जो नेशनल एंथम है वो संविधान सभा के द्वारा 24 अक्टूबर 1950 को अपनाया गया है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, which are the following events made the English East India Company to legitimate master of Bengal Suba. मतलब कौन सा ऐसा युद्ध है, लड़ाई है जिसके द्वारा बाद ईस्ट इंडिया कंपनी एक तरह से समझ लीजिए कि बंगाल पर उसका आधिपत्य हो गया, पूरा राज्य हो गया। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, battle of Buxar, जो कि हुआ था कब, 22 अक्टूबर 1764 को, ठीक है। देखिए ये जो बैटल ऑफ बक्सर है, बक्सर की जो लड़ाई है वो किसके किसके बीच हुई थी? ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच हुई थी और अपोजिट साइड उनके कौन थे? मीर कासिम थे, ठीक है। कौन था? मीर कासिम, शाह आलम और सिराजुद्दौला। ये जो मीर कासिम था वो उस समय बंगाल का नवाब था, ये जो शाह आलम है ये मुगल बादशाह था, और ये जो सिराजुद्दौला था ये अवध का राजा था, ठीक है। इन तीनों एक साइड थे और एक साइड थे ईस्ट इंडिया कंपनी। तो ईस्ट इंडिया कंपनी का जो सेनापति था उसका नाम बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, उसका नाम याद रखिएगा हेक्टर मुनरो, ठीक है। क्या नाम था? हेक्टर मुनरो। अगला क्वेश्चन है हमारा, which of the following है द हाईएस्ट विंड वेलोसिटी, किसका सबसे ज्यादा विंड वेलोसिटी है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, टोरंटो, ठीक है। इसका एवरेज स्पीड हम लोग बोलते हैं कि 3 माइल्स पर आवर है, ये बढ़ के 70 माइल्स पर आवर भी जाता है, लेकिन एवरेज स्पीड इसका 30 माइल्स पर आवर है। अगला क्वेश्चन है, what is the age up to which children are prohibited from employment in any factory, mines और हजार्डियस वर्क्स। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 14 ईयर। मतलब 14 साल के बच्चे कहीं भी फैक्ट्री या किसी भी श्रम में अपना योगदान नहीं दे सकते हैं, काम नहीं कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, when too much money is chasing too few goods the situation is, तो ऐसे सिचुएशन को क्या बोलते हैं? इन्फ्लेशन बोलते हैं, यानी मुद्रास्फीति बोलते हैं। मुद्रास्फीति वह स्थिति है जिसमें कीमत स्तर में वृद्धि होती है तथा मुद्रा का मूल्य गिरता है, मतलब पैसे की वैल्यू कम होती है। अगला क्वेश्चन है जो कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, the crops grown after the summer monsoon are called. तो ऐसे क्रॉप को क्या बोलते हैं? रबी क्रॉप बोलते हैं, ठीक है, रबी फसल बोलते हैं। इसको अक्टूबर नवंबर में बोया जाता है और मार्च अप्रैल में काट लिया जाता है, ठीक है। जैसे कि एज फॉर एग्जाम्पल गेहूं, जौ, चना, मटर, ये सारे क्या हैं, रबी फसल के एग्जाम्पल हैं। तो आशा करता हूं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक वीडियो को जरूर कर दीजिएगा। और अभी तक अगर आप नए हैं या हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपके, आपको सारे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। क्लियर है? चलिए, और इससे रिलेटेड अगर कोई भी high court assistant के रिलेटेड आपको कोई भी दिक्कत।